C R M soldiers Hope और आयरिस के ग्रुप का पीछा कर रहे थे। सी आर एम सोल्जर्स tunnel से निकलते हुए लैब कोट पहने हुए बहुत सारे ज़ॉम्बीज को देखते हैं और उन्हें शूट करके मार डालते हैं। इधर सी आर एम फैसिलिटी के अंदर लाइला के लैब में होप, आयरिस, पर्सी, फेलिक्स और बेनेट सभी रिसर्चर्स को डिटोनेटर्स दे देते हैं। ग्राउंड पर C R M soldiers lab coat पहने हुए ज़ॉम्बीज को मारते जा रहे थे। वो लोग देखते हैं कि कुछ ज़ॉम्बीज की पीठ पर सी फोर एक्सप्लोसिव बंधा हुआ था। आयरिस और उसका पूरा ग्रुप एक एक करके बॉम्ब को डिटोनेट करता है, जिसके कारण ग्राउंड पर मौजूद सी आर एम सोल्जर्स मारे जाते हैं। कॉर्पोरल पियर्स जेडिस को इन्फॉर्म करती है कि उन लोगों की टीम बेनेट के बनाए हुए ट्रैप में फंसकर मारी गई थी। बेनेट जेडिस से रेडियो पर कांटेक्ट करता है और उसे बताता है कि उसके पास मैसन है। जेडिस बेनेट की इस बात को सच नहीं मानती। तब बेनेट मैसन की बात जेडिस से करवाता है। वो जेडिस से कहता है कि उसे मैसन के बदले में दो बड़े ट्रांसपोर्ट ट्रक चाहिए और अगर उसे ट्रांसपोर्ट ट्रक नहीं दिए गए तो वो मैसन को मार डालेगा। जेडिस रेडियो पर बेनेट और रिसर्चर्स से कहती है कि उन्हें सी आर एम फैसिलिटी जैसी सिक्योरिटी कहीं भी नहीं मिलेगी और बाहर वो लोग किसी भी हालत में जीवित नहीं रह पाएंगे। जेडिस हक को कहती है कि उसने होप को सी आर एम में फ्यूचर बनाने के बारे में अच्छे से नहीं बताया था और वो अपने मिशन में फेल हो गई थी। हक जेडिस का ध्यान इस ओर दिलाती है कि उसने होप के घर को खत्म कर दिया था और वो लोग ओमाहा और कैंपस कॉलोनी के सीक्रेट को उन लोगों से छिपा भी नहीं पाए थे। इधर साइलस डेनिस को कलिंग आउटपोस्ट लेकर आ गया था। डेनिस की गोली लगी थी। एल्टन बाहर एंटीबायोटिक्स ढूंढने गया हुआ था। वो लौट कर आ जाता है। उसे एंटीबायोटिक्स की जगह वोडका मिली थी। डेनिस वोडका को अपने वोंड के ऊपर डाल लेता है। एल्टन केयरफुली गोली निकाल देता है। डेनिस वहीं पर रेस्ट करने के लिए रुक जाता है और साइलस को अपने ग्रुप के बनाए गए प्लान को फॉलो करने के लिए कहता है। इधर फेलिक्स ग्राउंड पर लेफ्टिनेंट न्यूटन से मिलता है। लेफ्टिनेंट न्यूटन वहां उन लोगों के लिए दो ट्रक्स लेकर आया हुआ था। फेलिक्स लेफ्टिनेंट न्यूटन को ट्रक्स को सर्विस एंट्रेंस पर ले जाने के लिए कहता है। इधर लाइला के लैब में फेलिक्स सभी लोगों को आकर इन्फॉर्म करता है कि बेनेट और सभी रिसर्चर्स के जाने के लिए ट्रक तैयार थे। फेलिक्स का कहना था कि अगर सी आर एम को ये लगेगा कि वो लोग मैसन को अपने साथ ले गए हैं तो वो लोग उन लोगों को फैसिलिटी छोड़ने से रोक नहीं पाएंगे। आयरिस और पर्सी मैसन के साथ वहीं पर रुक जाते हैं। इधर साइलस ड्राइव करते हुए आगे की ओर बढ़ रहा था। एल्टन उसके पास ट्रक में बैठा हुआ क्रैकर्स रोड पर फेंकता जा रहा था। क्रैकर्स के शोर के कारण ज़ॉम्बीज डाइवर्ट होकर उनके पीछे आना शुरू कर देते हैं। इधर कलिंग आउटपोस्ट में भी बहुत तेज music बज रहा था, जिसके कारण ज़ॉम्बीज का हॉर्ड वहां भी इकट्ठा होता जा रहा था और वहां से साइलस के ट्रक के पीछे उसे फॉलो कर रहा था।
अब साइलस और एल्टन अपने मीटिंग पॉइंट के बहुत नजदीक पहुंच चुके थे। साइलस एक जगह पर रुक जाता है। इधर आयरिस और पर्सी मैसन को गार्ड कर रहे थे। वो दोनों आपस में एक साथ नई जिंदगी की शुरुआत करने की भी बात कर रहे थे। इधर फेलिक्स होप के साथ कोल्ड स्टोरेज रूम में जाता है जहां पर पॉइजनस गैस के सिलेंडर रखे हुए थे। होप को रियलाइज होता है कि वो रूम उस वक्त बहुत ज्यादा ठंडा नहीं था। टेम्परेचर के कम होने के कारण वहां मौजूद ज़ॉम्बीज जो कि पहले फ्रीज थे अब पिघलने लगे थे। फेलिक्स एक फ्रोजन ज़ॉम्बी का सामना करने लग जाता है। होप का सामना तब ज़ॉम्बीफाइड लाइला से होता है। होप उसे दरवाजे से रोकने की कोशिश करती है। होप को याद आता है कि लाइला ने उसका सी आर एम फैसिलिटी में welcome किया था और उसने उस प्लेस को सेफ भी बताया था। होप ज़ॉम्बीफाइड लाइला को दरवाजे से ठोक कर मार डालती है। होप और फेलिक्स को वहां पर गैस सिलेंडर दिखाई नहीं देते। वो दोनों समझ जाते हैं कि सी आर एम को उनके वहां आने और गैस सिलेंडर डिस्ट्रॉय करने के बारे में पता चल गया होगा। इधर जेडिस हक को बताती है कि बेनेट रिसर्चर्स के साथ नहीं गए थे, वो लोग गैस सिलेंडर डिस्ट्रॉय करने के लिए सी आर एम फैसिलिटी में ही मौजूद थे। कॉर्पोरल पियर्स जेडिस को बताती है कि वेस्ट की तरफ से ज़ॉम्बीज का एक बहुत बड़ा हॉर्ड सी आर एम फैसिलिटी की तरफ बढ़ता जा रहा था और वेस्ट साइड में मौजूद सभी सोल्जर्स बेनेट और रिसर्चर्स का पीछा करते हुए मारे गए थे। जेडिस तुरंत ही वेस्ट साइड के गेट्स को बचाने के लिए अपनी एक टीम को भेज देती है। इधर होप और फेलिक्स आयरिस और पर्सी को आकर वहां की पूरी सिचुएशन बताते हैं। वो लोग आगे के प्लान के बारे में डिस्कस करने लग जाते हैं। फेलिक्स उन लोगों को सजेस्ट करता है कि वो अपने पहले प्लान को फॉलो करें। उनका प्लान था कि वो लोग फैसिलिटी से निकल जाएंगे और जाते वक्त मैसन को फैसिलिटी में ही छोड़ जाएंगे। आयरिस बहुत ज्यादा गुस्से में थी। वो मैसन से गैस सिलेंडर के बारे में पूछने लग जाती है। मैसन उसे कहता है कि वो इस बारे में कुछ भी नहीं जानता। होप भी उस वक्त मैसन को सपोर्ट करती है और आयरिस को शांत रहने के लिए कहती है। इधर कॉर्पोरल पियर्स जेडिस को बताती है कि उनके चेक पॉइंट्स पर ज़ॉम्बीज पहुंच चुके थे। हक ज़ॉम्बीज का सामना करने जाना चाहती थी, लेकिन जेडिस उसे अपने साथ वहीं पर रुकने के लिए कहती है। सी आर एम फैसिलिटी में एल्टन और साइलस अलग होकर मेडिकल सप्लाईज ढूंढने लग जाते हैं। तभी वेब साइलस को देख लेता है। वो साइलस को अपना विरोधी मानकर उसे अपने गन के निशाने पर ले लेता है। इधर फेलिक्स सभी के साथ एग्जिट की ओर बढ़ने लग जाता है। पर्सी ने सी आर एम जीप की चाबियां चुरा ली थी। इधर सी आर एम फैसिलिटी में साइलस वेब को बताता है कि डेनिस घायल था और वो लोग उसके लिए एंटीबायोटिक्स लेने के लिए आए हुए थे, लेकिन वेब साइलस की बात पर विश्वास नहीं करता। वो जानता था कि साइलस बहुत पहले से अपने दोस्तों को ढूंढ रहा था और उसके दोस्त सी आर एम के खिलाफ थे। तभी एल्टन पीछे से आकर उसे बेहोश कर देता है। साइलस और एल्टन मेडिकल सप्लाईज वाले रूम में चले जाते हैं और सप्लाईज अपने बैग में डालने लग जाते हैं। इधर वेब को होश आ जाता है और वो दरवाजे को खोलने के लिए कहने लग जाता है। ज़ॉम्बीज C R M facility building के अंदर आ चुके थे। वो वेब को बाइट कर लेते हैं। एल्टन और साइलस उस रूम के अंदर फंस जाते हैं। एल्टन को तभी विंडो से इंदिरा का बनाया हुआ ग्लोब स्कल्पचर दिखाई देता है। उसे ज़ॉम्बीज से बचने का एक आइडिया आ जाता है।
साइलस और एल्टन दोनों ही उस ग्लोब में बैठकर ज़ॉम्बीज के बीच से होते हुए लुढ़कते हुए गेट की तरफ चले जाते हैं। गेट के पास पहुंचकर वो लोग ग्लोब से बाहर निकलकर एक और भाग लेते हैं। इधर फेलिक्स का ग्रुप सी आर एम जीप तक पहुंच जाता है। वहां उनका सामना जेडिस, हक और कुछ सी आर एम सोल्जर्स से होता है। फेलिक्स उन्हें कहता है कि वो वहां से सेफली निकलने के बाद मैसन को जाने देगा, लेकिन जेडिस उसकी बात सुनने और उसे वहां से जाने देने के लिए तैयार नहीं होती। आयरिस सी आर एम पर हंड्रेड थाउजेंड लोगों को मारने का इल्जाम लगाती है। जेडिस उसे बताती है कि ओमाहा और कैंपस कॉलोनी सी आर पर बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हो गए थे, जिसके कारण उनका भूख, बीमारी और आपसी लड़ाई की वजह से मरना लगभग तय था। वो आगे कहती है कि उन लोगों को मार देना सी आर एम के लिए एक दया का काम था। तभी कुछ ज़ॉम्बीज वहां पर आ जाते हैं और उनके ऊपर अटैक कर देते हैं, जिसके कारण मैसन को वहां से भागने का मौका मिल जाता है। पर्सी मैसन को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागता है, लेकिन जेडिस की चलाई गई गोली उसके सिर में लग जाती है और वो उसी वक्त मर जाता है। हक वहां की सिचुएशन को बदलते हुए देखती है। वो तुरंत ही अपनी गन निकालकर वहां मौजूद सोल्जर्स को मार डालती है और जेडिस को अपनी गन के निशाने पर ले लेती है। होप को भी वहां पर एक गन मिल जाती है। होप मैसन को पर्सी की मौत का जिम्मेदार ठहराने लग जाती है। आयरिस होप को समझाती है कि अगर उसने मैसन को मार दिया तो उसे जीवन भर उसके डरावने सपने आएंगे। होप अपनी गन डाउन कर लेती है और फेलिक्स और आयरिस के साथ जीप में बैठकर वहां से निकल जाती है। जेडिस मैसन को ज़ॉम्बीज से बचाने के लिए जाती है। हक भी जीप में बैठकर वहां से निकल जाती है। जेडिस देखती है कि सी आर एम फैसिलिटी ज़ॉम्बीज से भर गई थी। अगले सीन में सी आर एम बेस camp को दिखाया जाता है। जेडिस रेडियो चैनल पर मेजर जनरल बी एल ए से बात करती है और उससे पोर्टलैंड के टाइमलाइन को आगे बढ़ाने के लिए कहती है। वो हब को भी दोषी मानते हुए उसे सजा देने की बात करती है और सी आर एम फैसिलिटी के साइंटिस्ट को वापस लाने की कसम खाती है ताकि उनकी research पूरी हो सके। इधर फेलिक्स होप और आयरिस के साथ मीटिंग पॉइंट पर पहुंच जाता है। वहां उन्हें कोई भी नहीं मिलता। वो बेनेट से रेडियो पर कांटेक्ट करता है। बेनेट उसे बताता है कि स्पाइक्स के कारण उनके ट्रक का टायर पंचर हो गया था। फेलिक्स बेनेट की मदद करने चला जाता है। आयरिस और होप वहीं पर रुककर एल्टन और साइलस का वेट करने लग जाते हैं। हक कलिंग आउटपोस्ट पर पहुंच जाती है। वहां उसे घायल डेनिस मिलता है। वो उसे किस करती है। एल्टन और साइलस होप और आयरिस के पास पहुंच जाते हैं। होप उन लोगों को बताती है कि गैस सिलेंडर पोर्टलैंड की ओर रवाना हो चुके हैं और सी आर एम की जीत हो चुकी है। आयरिस पर्सी को याद करके रोने लग जाती है। सभी आयरिस को कंफर्ट करवाते हैं। इधर हक आउटपोस्ट के चारों ओर घूमने लग जाती है। वो अकेले में रोने लग जाती है। तभी वो कुछ नोटिस करती है। हक रेडियो पर होप से कांटेक्ट करती है और उससे पूछती है कि क्या उन लोगों के पास अभी भी सी फोर एक्सप्लोजिव था। हक उन कैनिस्टर के पास खड़ी हुई थी जिनमें गैस सिलेंडर भरे हुए थे। जेडिस ने उन गैस सिलेंडर्स को सीक्रेटली आउटपोस्ट पर भेज दिया था।